हलो गाइज वेलकम टू माई चैनल एंड जो मेरी पीछे जो जगा दिख रही है काफी इंट्रेस्टिंग लग रही है सबसे पहले यहां दिख रहा है यहां पर मशली पकड़ना सक्त मना है तो हम तो यहां मशली पकड़ने नहीं आये हैं हम यहां वीडियो बनाने आये हैं वाव याल बहुत अच्छा लग रहा है वाव यह पेड़ देख रहे हैं बिल्कुल इतना पानी हो गया है कि पेड़ जुका हुआ है और पेड़ का काफी हिस्सा पानी में है अच्छा पानी में हुआ है अच्छा दिख रहा है यहां पर मश्ली पकड़ना मना है यह आगे भी एक अब तलाब बुले इसको जील बुले पता नहीं पर अच्छा दिख रहा है यह भी महां पर एक बोड लगा हुआ है यहां मश्ली पालते हैं मश्ली की फार्मिंग होती है और आगे एक मंदिर दिख रहा है हमको चलते हैं मंदिर तक और यह शिर जी का मंदिर है और अब चलते हैं आगे वाओ यार इतो वार बढ़िया लग रहा है है फोटोग्राफिक लिए भी बहुत अच्छी जगा है रेंड़्य श्युक्रीव से प्लेस है बट इनको फोटोग्राफी आती है वो बहुत अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हैं यहां पर बहुत बढ़िया दिख रहा है तो में यहां खड़ा था अब यहां से हम लोग वापस चलते हैं हुआ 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 है यहां नीचे तो नहीं उतर सकते काफी कीचड लग रहा है यहां से हम आये थे और यह हमारा जील है इसमें वैसे यहां बैठके काफी अच्छी फोटो जा जाएंगी एक फोटो ले लेता हूँ अगर आप पीछे देख सकते हैं अभी जो गाड़ियों के आवाज आ रही थी यह आपका नया राइपूर वाला रोड जो में इसके पीछे आपको दिख रहा है जूम करके आपको दिखा रहता हूं यह जो रोड है यह आप जब सेरी खेड़ी से नया राइपूर जाते हैं वो वाला रोड है और वहीं से अगर एक रस्ता कटा हुआ इधर पर जो नहर वाला रोड है बेसिकली नहर वाले रोड के बाजू में ही यह जगा पड़ती है और अगर मैं इधर से आपको बताओं हालंकि इधर से आने की जगा नहीं है यह जो रोड दिख रहा है यह रोड है आप एरपोर्ट से अगर मंदिर है सोथ जाते हैं तो यह वह वाला रोड है तो आइडोंट नो यहां वहां से आ सकते हैं कि नहीं बट मैं जिस रास्ते से आऊं वह रस्ता काफी अच्छा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो यहां पर अपना व्लॉग एंड करते हैं